ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब और बेल बटन को क्लिक करें।
Hey guys, this is Uma, welcome to my channel. आज मैं आप सबको शेयर करने वाली हूँ khadi natural hair conditioner की रिव्यू। ये मैंने एक महीना पहले ही खरीद के लेके आई थी और मैं इसे एक महीना तक यूज़ किया और फिर मैं इसकी रिव्यू दे रही हूँ। So let's check the video. इस conditioner के पहले मैं गार्नियर की अल्ट्रा ब्लेंड्स यूज़ करती थी। मैं ऑलरेडी मेरे एक shampoo के रिव्यू में बताई भी थी, तो वो ख़त्म हो जाने से मैं ये परचेज़ किया था। तो ये इसका नाम है khadi natural herbal hair conditioner, khadi का है ये प्रोडक्ट और ये shikakai honey का है। इसके बहुत सारे रेंजेस अवेलेबल हैं मार्केट में, आपको मार्केट में भी ये मिल जाएगा, जैसे कि स्टार, जैसे कि बिग बाज़ार, इस सब जगह पे आपको khadi का प्रोडक्ट इजीली अवेलेबल मिल जाएगा। अगर नहीं भी मिलता है तो वो ऑनलाइन में भी आपको मिल जाएगा। तो उसकी जो लिंक है मैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप वहाँ से बाय कर सकते हैं, तो आपको थोड़ा सा डिस्काउंट मिलेगा। मैंने इसे ऑनलाइन में ही परचेज़ किया है। तो इसकी जो पैकेजिंग है पूरा प्लास्टिक का एक बॉटल है और फ्लिप टॉप कवर है ये, शायद आप देख सकते हैं। ये एक ट्रैवल फ्रेंडली प्रोडक्ट है, क्योंकि इसीलिए बता रही हूँ। आप जब इस कैप को खोलेंगे तो इसके अंदर एक डिवाइडर आपको नजर आएगा, जिसको ओपन करने के बाद ही आप प्रोडक्ट को निकाल सकते हैं। तो इसे आप लेके ट्रैवल भी कर सकते हैं। मैंने अभी तक नहीं किया है, लेकिन ये conditioner गिरने की कोई चांसेस नहीं है, ठीक है। इसकी जो प्राइस है वो है 210 रुपीज़ फॉर 210 ml का, लेकिन ये आपको थोड़ा सा डिस्काउंट में ऑनलाइन आपको मिल जाएगा ये। और ये SLS और paraben free है। SLS का मतलब है सोडियम लॉरिल सल्फेट, जो कि इसके बारे में मैं ऑलरेडी मेरी एक वीडियो पे बताई है, उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी कि SLS क्या होता है। तो वो आप ज़रूर चेक कीजिएगा। तो ये SLS बहुत ही खतरनाक केमिकल होता है, वो झाग के लिए यूज़ किया जाता है आपकी हेयर में। तो ये SLS यहाँ पे यूज़ नहीं किया गया है और ये paraben free है। ये not tested on animals, मतलब ये एनिमल के ऊपर टेस्ट नहीं किया गया है और ये प्योर एक्टिव हर्बल इंग्रेडिएंट से ही बना हुआ है। इसमें जो इंग्रेडिएंट है वो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, बहुत ही छोटा छोटा, मैं ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन करूंगी इसकी इंग्रेडिएंट जो लिस्ट। इसमें जो काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट यूज़ किया गया है, मैक्सिमम इंग्रेडिएंट यूज़ किया गया है वो नेचुरल एक्टिव हर्बल इंग्रेडिएंट है। लेकिन मैं ऑलरेडी आपको बताया है कोई भी प्रोडक्ट केमिकल फ्री ऐसा कुछ होता है नहीं। प्रिजर्वेशन के लिए केमिकल यूज़ किया जाता है, लेकिन यस ये केमिकल अच्छा होता है, उतना भी खतरनाक नहीं होता है हम लोग की हेयर के लिए। इसकी जो बेनिफिट्स है वो यहाँ पे पीछे मेंशन किया हुआ है। मैं ऑलरेडी ये यहाँ पे लार्ज करके मैं ऑलरेडी आपको दिखाऊंगी, फिर भी मैं पढ़ के आपको बता रही हूँ क्या बेनिफिट्स लिखा हुआ है। Shikakai या honey conditioner nourishes the scalp and strengthen the hair follicles. It adds volume, improves texture and adds shine to the hairs. It also contains essential vitamins that give a healthy shine and thickness to your hair. ये स्पेशली थिकनेस के लिए है, ये फॉर थिक हेयर, ये जो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो ये जो क्लेम कर रहा है कि आपको आपकी जो बालों को स्ट्रेंथन देगा, आपकी स्कैल्प को अच्छे से नरिश करेगा। जो हम लोग जानते हैं कि conditioner जनरली हम लोग स्कैल्प पे यूज़ नहीं करते हैं। गाइज मैं इसे स्कैल्प पे यूज़ किया है, मुझे अभी तक कुछ ये ख़राब ऐसा कुछ नज़र नहीं आया है। स्कैल्प पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी रूट टू टिप तक अच्छे से इसे अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ज़्यादा आपकी स्कैल्प को मॉइस्चराइज नहीं करेगा conditioner, ये जो conditioner है। तो आप स्कैल्प पे बेझिझक यूज़ कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे विटामिन्स हैं जो आपकी एक बहुत ही अच्छी हेल्दी और शाइनी हेयर आपको देगा। तो काफ़ी अच्छा ये क्लेम कर रहा है। अभी मैं बताऊंगी इसकी कंसिस्टेंसी। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ, शायद आप देख पा रहे हैं, बहुत ही क्रीमी लाइक कंसिस्टेंसी है। मॉइस्चराइज आपको फील देगा। इसमें आलमंड है, मैंने जितना इंग्रेडिएंट पढ़ा है तो इसमें आलमंड यूज़ किया गया है, शिकाकाई यूज़ किया गया है, हनी यूज़ किया गया है, तो ये बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। व्हीट जर्म ऑयल भी इसमें यूज़ किया गया है। मेन इसमें मैक्सिमम प्यूरिफाइड वाटर ही यूज़ किया गया है। स्मेल इसका बहुत ही अच्छा है। मैं स्मेल कैसा है मैं नहीं बता सकती, लेकिन बहुत ही अच्छा एक स्मेल है, हर्बल टाइप का एक स्मेल आता है। लेकिन ये आपकी जो बालों पे स्टे नहीं करता है। अगर आप बालों पे से अप्लाई कर रहे हो, आप सोच रहे हो कि बाल धोने के बाद ये बहुत ही अच्छे खुशबू टाइप का आएगा, लेकिन ऐसा कुछ खुशबू नहीं होगा। इसकी जो यूजर डायरेक्शन है मैं आपको पढ़ के बता रही हूँ और मैं ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन कर दूंगी। सबको पता है कि कैसा आप conditioner अप्लाई करोगे, फिर भी मैं पढ़ के बता रही हूँ कि ये क्या बता रहे हैं। After shampooing, softly massage this conditioner on your scalp and hair and leave it for 5 to 7 minutes before rinsing. तो इसका मतलब ये है कि आपको ये shampoo के बाद अप्लाई करना है, सबको मालूम है ये। लेकिन एक चीज़ ये है जो कि मैंने ऑलरेडी पहले बताया है कि ये स्कैल्प टू हेयर तक लगाने के लिए बोला है। जैसे conditioner हम लोग स्कैल्प पे अप्लाई नहीं करते कि ये बिल्कुल सेफ है, आप स्कैल्प पे अप्लाई कर ही सकते हैं। आपकी स्कैल्प को ज़्यादा ऑयली फील नहीं कराएगा, ये अच्छा है। और 5 to 7 minute तक आपको अपने हेयर पे या स्कैल्प पे रखना है, फिर इसे अच्छे से वाटर से वॉश कर लेना है।
इसकी जो अमाउंट है लगाने के टाइम आपको थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, तो यही इसकी थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो इतना ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग संग संग आपको नहीं लगेगा। अभी मैं आपको ये बताऊंगी कि मेरे हेयर के लिए कितना फ़ायदेमंद हुआ है। तो मैं इसे बस 1 मंथ ही यूज़ किया है। हाँ, वॉल्यूम भी बहुत अच्छे से ऐड करता है, ये आपकी बालों को चिपचिपा नहीं बनाएगा। बहुत सारे conditioner ऐसा होता है कि आपकी बालों को और भी ज़्यादा ऑयली बना देता है, एकदम चिपचिपा टाइप का एक बना देता है ऑलरेडी, तो वो नहीं करेगा। ड्राइनेस को ये कंट्रोल करता है। मेरी हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई है तो ये ड्राइनेस को बहुत ही अच्छे तरीके से कंट्रोल करता है। आपकी हेयर को एक सिल्की स्मूथ हेयर आपके लगेंगे और थोड़ा सा हेयर की जो फाइबर है ना वो आपको थोड़ा सा स्ट्रेंथन लगेगा, जल्दी से टूटेगा नहीं। कुछ छोटा मोटा चीज़ ही मैंने ये अपने बालों पे ये देखा है कि मैं बोल सकती हूँ कि प्रोडक्ट अच्छा है। अगर मुझे बोलोगे मैं कितना मार्क्स दूंगी तो मैं 10 में से ज़रूर 9 मार्क्स दूंगी। और बाकी मैं दे रही हूँ इसीलिए क्योंकि इसकी जो पैकेजिंग है मुझे उतना ज़्यादा पसंद नहीं है। मुझे इसकी पैकेजिंग एकदम थोड़ा सा ख़राब लगता है और उसकी स्मेल थोड़ा सा अच्छा होता तो बेहतर होता है, इसकी जो स्मेल है, और थोड़ा सा स्टे करता। बस यही मुझे थोड़ा सा इसके अंदर कॉन्स लगा है। हाँ, आपके हेयर को वो एकदम अच्छे से सिल्की शाइनी एक ऐसा कुछ लुक ऐसा कुछ नहीं देगा। हेयर की वॉल्यूम को ज़रूर इंक्रीज करता है, मैंने पर्सनली देखा है, लेकिन वो एक सिल्की शाइनी जो बात है वो ऐसा कुछ नहीं देगा। जिनके बाल ऑलरेडी सिल्की शाइनी हो उसे पता नहीं चलेगा। शायद मेरी जो है हेयर है वो ड्राई है तो मुझे उतना सिल्की शाइनी फील नहीं हुआ है। हाँ, एकदम अच्छा सा एक स्मूथ सा मुझे लगता है, हेयर फाइबर भी स्ट्रेंथन हुआ है। तो बस इतना ही मुझे इसके बारे में अच्छा लगता है। बाकी इसका सब ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा प्रोडक्ट है। मैं रिकमेंड करूंगी कि आप khadi का प्रोडक्ट ज़रूर यूज़ कीजिएगा। पर ये अच्छा ना लगे तो इसके बहुत सारे और भी कंडीशनर्स अवेलेबल है ऑनलाइन पे, तो आप उसमें कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं आपकी हेयर टाइप के हिसाब से। यहाँ पे कोई हेयर टाइप फिलहाल मेंशन नहीं किया हुआ है, तो आप कोई भी हेयर टाइप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये था मेरी आज की review khadi herbal hair conditioner के ऊपर। अगर कोई किसी ने भी इस hair conditioner को यूज़ किया है वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं जानना पसंद करूँगी। मैं तो आपके साथ शेयर कर रही हूँ मुझे कैसा लगा, मैं भी जानना पसंद करूँगी कि आपको कैसा लगा, तो प्लीज़ मुझे वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो के बारे में आपको कुछ भी बताना हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर लिख सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन पूछना हो ज़रूर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि मैं हर कमेंट के आंसर करने की कोशिश करती हूँ। सबको शायद मालूम होगा, शायद लेट भी हो सकता है, लेकिन मैं हर कमेंट की आंसर मैं ज़रूर करती हूँ। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक आप मुझे ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक मुझे बहुत बहुत ज़्यादा मोटिवेट और इनकरेज करते हैं गाइस। और आपको अगर ये वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं ताकि और भी किसी की हेल्प हो। और मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आगे से और भी अच्छी अच्छी नई वीडियोस देखने के लिए। Subscription is totally free guys. तो मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलती हूँ, तब तक के लिए tata, God bless you, tata.